चालू वित्त वर्ष में दलहन आयात में बढ़ोतरी हो सकती है। कहा जा रहा है कि देश में डिमांड को पूरा करने के लिए वित्त वर्ष 2023 से 24 में दलहन आयात 3 मिलियन टन तक पहुँच सकता है, जो पिछले वित्त वर्ष के 2.29 मिलियन टन से लगभग 31 प्रतिशत अधिक है। एक्सपर्ट का कहना है कि जलवायु परिवर्तन और बेमौसम बारिश की वजह से घरेलू दलहन उत्पादन में भारी गिरावट आई है, जिसके चलते दालों की कीमतें सातवें आसमान पर पहुँच गई हैं। ऐसे में कीमतों को नियंत्रित करने के लिए विदेशों से बड़े स्तर का दालों का आयात किया जा रहा है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार दालों की बढ़ती कीमत को नियंत्रित करने के लिए पूरी कोशिश कर रही है। उसने पीली मटर के आयात पर से 31 मार्च 2024 तक के लिए ड्यूटी हटा दी है। उसे उम्मीद है कि उसके इस फैसले से आयात बढ़ने से दालों की कीमत में गिरावट आएगी। इसके अलावा सरकार ने मसूर, अरहर और उड़द दाल के आयात पर फ्री import ड्यूटी को साल 2025 तक के लिए बढ़ा दिया है। India pulses and grains association की माने तो पिछले साल देश में चना का उत्पादन अच्छा हुआ था, जबकि मूंग का उत्पादन इस खरीफ में उतना उत्साहजनक नहीं हुआ, क्योंकि राजस्थान में सूखे के कारण फसल प्रभावित हो गई थी। ऐसे हम अभी भी अरहर, उड़द और मसूर जैसी दालों की मांग को पूरा करने के लिए आयात पर निर्भर हैं। उन्होंने कहा कि हम इस वित्तीय वर्ष में लगभग तीन मिलियन टन दालों का आयात करेंगे। डीजीसीआईएस आंकड़ों के अनुसार भारत पहले ही चालू वित्त वर्ष की अप्रैल से अक्टूबर अवधि के दौरान एक दशमलव नौ छह मिलियन टन से अधिक दालों का आयात कर चुका है, जिसका मूल्य चौदह हजार सत्तावन करोड़ रुपए, एक दशमलव छह नौ बिलियन डॉलर से अधिक है। इसमें से मसूर दाल का आयात 10 लाख टन से अधिक होने की खबर है। भारत ने 2017 से 18 के दौरान रिकॉर्ड 6.5 मिलियन टन दालों का आयात किया था, जब पीली मटर का आयात बड़ी मात्रा में किया गया था। पीली मटर, चना और मूंग जैसी किस्मों पर प्रतिबंध लगाए जाने के बाद के वर्षों में आयात में गिरावट आई। ऐसे 29 दिसंबर तक चालू रबी सीजन में दालों का रकबा एक साल पहले के एक सौ तिरपन दशमलव दो दो लाख हेक्टेयर से कम होकर एक सौ बयालीस दशमलव चार नौ लाख हेक्टेयर एलएच रह गया। यह मुख्य कारण चने के रकबे में गिरावट आना है। इस साल देश में किसानों ने 29 दिसंबर तक सत्तानवे दशमलव शून्य पाँच लाख हेक्टेयर में चने की बुवाई की, जबकि पिछले साल इसी समान अवधि में यह आंकड़ा एक सौ पाँच दशमलव आठ शून्य लाख हेक्टेयर था। हालांकि मसूर के रकबे में बढ़ोतरी हुई है। पिछले साल के अठारह दशमलव शून्य दो लाख हेक्टेयर की तुलना में इस बार किसानों ने अठारह दशमलव छह आठ लाख हेक्टेयर में मसूर की बुवाई की है। ऐसे में व्यापारियों का कहना है कि रकबे में गिरावट के कारण चना का उत्पादन 10 से 15 प्रतिशत कम होगा, जबकि प्रमुख उत्पादक राज्यों मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में अनुकूल मौसम के साथ मसूर का उत्पादन बढ़ने की संभावना है।